नमस्कार दोस्तों, मैं अजय आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इक्विटेबल मॉर्गेज यानी दोस्तों बंधक पत्र की रजिस्ट्री को आप ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं, उसका क्या तरीका है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम उसी की जानकारी देने वाले हैं कि आप ऑनलाइन बंधक पत्र की रजिस्ट्री को कैसे पोर्टल के थ्रू करें। तो चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते हैं और वहां से सीखते हैं कि ऑनलाइन बंधक विलेख यानी इक्विटेबल मॉर्गेज की रजिस्ट्री कैसे होती है।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक वर्ड फाइल क्रिएट कर लेनी है। वर्ड फाइल में सबसे पहले आपको इस तरीके की वर्ड फाइल क्रिएट कर लेना है। इसमें आपको इस तरीके से जो लिखना है आपको लिख लेना है। तो वर्ड फाइल में कैसे लिखना है, क्या मैटर रहेगा, उसके लिए एक डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर उस वीडियो को देखें जिसमें हमने क्लियरिटी बताया हुआ है कि आपको वर्ड फाइल में जो डीड होती है डॉक्यूमेंट क्रिएट करने से पहले उसको कैसे बनाया जाता है। तो आप इस तरीके से एक डीड पर्टिकुलर क्रिएट कर लें, किसमें कितना लोन ले रहे हैं उसके संबंधित सारी डिटेल्स आपको लिखनी रहती है डीड में। तो आपको इस तरीके की एक वर्ड फाइल क्रिएट कर लेना है सबसे पहले। उसके बाद आपको सर्च करना है किसी भी ब्राउज़र में जाकर, वहाँ पे आपको लिखना है MPIGR, जो कि मध्य प्रदेश शासन की जो स्टैम्प डिपार्टमेंट की official website M P I G R dot G O V dot in. जब आप सर्च करेंगे इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, ऊपर में संपदा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर कर देना है क्लिक। उस पर जैसे ही करते हैं आप क्लिक संपदा वाले ऑप्शन पे, तब आपको यह रिडायरेक्ट कर देगा एक नए पेज पर, जहाँ पे आपको लॉगिन करने से संबंधित डिटेल्स पूछा जाएगा। तो आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शंस मिलेगा, जहाँ पे सबसे पहले यूज़र आईडी, पासवर्ड, उसके बाद इधर लैंग्वेज, उसके बाद कैप्चा कोड, उसके बाद लॉगिन का ऑप्शंस मिलेगा। तो आप अपना यूज़र आईडी यहाँ पे फिलअप करें, उसके बाद कैप्चा कोड के लिए पासवर्ड फिलअप करें पहले, फिर उसके बाद लैंग्वेज यहाँ पे सेलेक्ट करें, उसके बाद जो भी कैप्चा कोड आपको यहाँ पे मिलेगा स्क्रीन पे आपके शो होगा, उसको यहाँ पे फिलअप करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दे। तो आप इस तरीके की सारी डिटेल्स को सबसे पहले फिलअप कर लें, उसके बाद आप लॉगिन के लिए प्रोसेस कर लें। तो जैसे ही आप लॉगिन हो जाते हैं तो आपके सामने इस तरीके का इतने प्रकार के ऑप्शंस आपको इधर लेफ्ट साइड में मिल जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का एक ऑप्शन मिलेगा नीचे से चौथे वाले ऑप्शन पे। तो आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर रजिस्ट्रेशन इनिशिएशन का ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है, फिर रजिस्ट्रेशन इनिशिएट रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो डीड कैटेगरी आपके सामने ओपन होगी। तो सेलेक्ट वाला ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे पांच ऑप्शंस मिलेगा। एक ऑप्शन मिलेगा document related to loan and bond का, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है जो थर्ड वाला ऑप्शन है लोन एंड बॉन्ड वाला। तो इस पे जैसे ही आप करते हैं क्लिक उसके बाद आपको इस पर क्लिक जैसे ही आप करेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शंस मिलेगा डीड टाइप का। तो डीड टाइप वाले ऑप्शन पे जाकर जैसे ही सेलेक्ट करते हैं तो बहुत सारे ऑप्शंस मिलेगा। एक ऑप्शन मिलेगा agreement related to deposit to of title deed, उसके बाद जो हाइपोथिकेशन से संबंधित है वो मिलेगा। उस पर क्लिक करके आपको इस तरीके के ऑप्शंस मिलेगा। तो आपके सामने तीन ऑप्शंस मिलेंगे इंस्ट्रूमेंट्स में। तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस में से आपको करना क्या है, घर बनवाने के लिए अगर आप लोन ले रहे हैं तो बीच वाला ऑप्शन आपको क्लिक करना है, equitable mortgage oblique deposit of title deed for S S I housing purposes up to ten crore. उसके बाद आप जैसे उस पर क्लिक करते हैं तो नीचे में आपके सामने दो ऑप्शन इस तरीके से मिलेगा। यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा amount secured oblique additional amount secured in rupees में आपको यहाँ पे फिलअप करना है। तो आपको जितना रुपये लोन दिया जा रहा है बैंक के द्वारा उसको यहाँ पे आपको फिलअप कर लेना है। तो उस अमाउंट को आप यहाँ पे फिलअप कर लें, चाहे वो लाख रुपए में हो या करोड़ रुपए में हो, जो भी अमाउंट हो आप उसको फिलअप कर लें। उसके जस्ट नीचे में आएगा कि total stamp duty already paid. तो बैंक के द्वारा कभी-कभी ये होता है कि स्टाम्प ड्यूटी का अमाउंट पहले से पेड कर लिया जाता है, बैंक आपसे अमाउंट जमा करवा लेता है। अगर करवा लेता है तो जितनी ड्यूटी आप पेमेंट कर दिए हैं पहले बैंक को, उसको आप यहाँ पर फिलअप करें। अगर नहीं पेमेंट किया तो जीरो लिख कर नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो आपसे इस तरीके का डिटेल्स पूछा जाएगा, bank oblique financial institute details. तो आपको सबसे पहले बैंक का नाम लिखना है, किस बैंक से आप ले रहे हैं ना लोन, या फिर किस फाइनेंशियल या फाइनेंसर से, किस फाइनेंशियल कंपनी से आप लोन ले रहे हैं, उसकी डिटेल्स आपको फिलअप कर लेनी है। यानी अगर आप एसबीआई से ले रहे हैं तो यहाँ पे एसबीआई लिख दें, यानी State Bank of India, Union Bank, Axis Bank, कोई भी बैंक, जो भी बैंक होगा उसको फिलअप करें। उसके बाद उसका ब्रांच नेम फिलअप करें, उसका ब्रांच का एड्रेस फिलअप करें। उसके बाद ऑथराइज जो पर्सन है ब्रांच मैनेजर, उसका नाम लिख दें। उसके बाद आपका पुराना लोन अगर है तो उसको, और जो अभी प्रेजेंट में आप लोन ले रहे हैं उस अमाउंट को आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे भी वही सेम डिटेल्स आपको लिख लेना है। उसके बाद आपको इधर जो अप्लीकेंट डिटेल्स है तो उसकी डिटेल्स फिलअप कर लेनी है। तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का जो ऑप्शन है इसको आप इस तरीके से पहले फिलअप कर लें। तो जो भी बैंक है उसका नाम फिलअप कर लें, उसका ब्रांच फिलअप कर लें, उसके बाद उसका एड्रेस फिलअप कर लें, उसके बाद ऑथराइज जो पर्सन है उसका डिटेल्स फिलअप कर लें, फिर लोन कितना अमाउंट का है वर्तमान और और जो पुराना लोन है उसकी डिटेल्स को फिलअप कर लें। उसके बाद आपको मॉर्गेजी पीओ होल्डर्स यानी power of attorney holders, mortgagor PO holders या सेल या पीओ होल्डर्स के हैं उसकी डिटेल्स फिलअप करना है। तो कहने का मतलब है कि अगर आप बैंक को भी एक पार्टी बनाना चाहते हैं और जो ले रहा है व्यक्ति उसको भी एक पार्टी बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे जो ऑप्शन है उसमें सेलेक्ट करना है। अदरवाइज़ अगर आप जो ले रहा है व्यक्ति अगर उसी को केवल पार्टी बनाना चाहते हैं यानी वही व्यक्ति आवेदक होगा तो आपको उसी व्यक्ति की डिटेल्स केवल फिलअप करनी है। तो आप इस तरीके से पहले डिटेल्स को ऊपर में फिलअप कर लें। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से सबसे पहले बैंक का नाम, उसका ब्रांच, उसके बाद उसका एड्रेस, उसके बाद ब्रांच मैनेजर का नाम, उसके बाद लोन की डिटेल्स फिलअप करना है, फिर मॉर्गेजर सेल्फ वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, क्योंकि सबसे पहले जो लोन ले रहा है उसी को आपका आवेदन डिटेल्स फिलअप करना है, क्योंकि जो डिटेल्स सबसे पहले फिलअप करेंगे वही आपका प्रिंट आउट के समय आएगा। तो सबसे पहले मॉर्गेजर सेल्फ वाले ऑप्शन पे आना है, फिर अप्लीकेंट वाले ऑप्शन के आगे सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन मिला गवर्नमेंट ऑफिशियल, इंडिविजुअल, ऑर्गेनाइजेशन। कोई प्राइवेट व्यक्ति ले रहा है तो इंडिविजुअल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। किसी फर्म या कंपनी के नाम से मॉर्गेज करवाया जा रहा है, फर्म या कंपनी के नाम से property है तो ऑर्गेनाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसकी डिटेल्स फिलअप करनी है। अगर कोई सरकारी फर्म या सरकारी कंपनी मॉर्गेज करवा रही है अपनी property को तो गवर्नमेंट ऑफिशियल वाले ऑप्शन पे आकर उस ऑथराइज पर्सन का डिटेल्स फिलअप करना है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज होगा। तो आपको इंडिविजुअल वाले ऑप्शन पे आना है। उसके जस्ट नीचे में आएंगे तो आपको आवेदक का नाम, उसके पिता का नाम, उसका एज, उसकी रेसिडेंशियल एड्रेस, आधार या फिर कोई भी एक वैलिड आईडी प्रूफ, ये सारी डिटेल्स आपको फिलअप करनी होगी। तो कुछ इस तरीके से आपके सामने ऑप्शंस खुलेगा। सबसे पहले first name, middle name, last name, जो व्यक्ति लोन ले रहा है उसका नाम। उसके बाद रिलेशनशिप वाले ऑप्शन पे आकर उसके पिता का नाम या फिर कोई जो भी व्यक्ति उसका डॉटर, अगर कोई लेडीज है तो हस्बैंड वाइफ, इन सभी की डिटेल्स फिलअप कर लेना है। उसके बाद उसका आउटसाइड एमपी का एड्रेस है तो यहाँ पे एमपी का एड्रेस फिलअप करना है, एमपी का एड्रेस फिलअप कर लेना है। उसके बाद सिटी यानी डिस्ट्रिक्ट, ये सारी डिटेल्स आपको फिलअप कर लेना है। तो सबसे पहले सारी डिटेल्स को आप अपने जो डीड क्रिएट किए हुए हैं उस डीड में जो डिटेल्स लिखे हुए हैं और जो आईडी प्रूफ में उसके होगा वही डिटेल्स आपको वहाँ पे लिख लेना है। हिंदी में लिख लें, इंग्लिश में, किसी भी नाम से आप या किसी भी लैंग्वेज से आप इस फॉर्म को फिलअप कर लेंगे, क्योंकि यही आपका इम्पोर्टेंट चीज़ है। यही सारी डिटेल्स जो आप यहाँ अपलोड करेंगे वही डिटेल्स आपको प्रिंट होकर मिलेगा। तो आप इस तरीके से उसको फिलअप कर लें। फादर, हस्बैंड, गार्जियन जो भी हो, care of, daughter of, son of, wife of, जो भी डिटेल्स हो उसको आप इस तरीके से फिलअप कर लें। इंडियन है तो इंडियन फिलअप कर लें, नेशनलिटी में आकर उसके बाद एड्रेस इन एमपी का, उसकी एमपी की डिटेल्स फिलअप कर लें।
तो दोस्तों आप सबसे पहले नाम, उसके बाद जेंडर, उसके बाद रिलेशनशिप यानी उसके फादर, हस्बैंड, वाइफ या जो भी डिटेल्स उसको फिलअप कर लें। उसके बाद एज, उसके बाद नेशनलिटी, उसके बाद एड्रेस इन एमपी, उसके बाद district, postal code, mobile number, email ID, उसके बाद कैटेगरी। तो आपकी या जो भी व्यक्ति लोन ले रहा है उसकी जो कैटेगरी होगी S T, S C, O B C, उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। कैटेगरी वाले ऑप्शन के आगे जो सेलेक्ट वाला ऑप्शन उस पर other, general, O B C, S C, S T, जो भी कैटेगरी होगी उसको सेलेक्ट कर लें। उसके बाद डिसेबिलिटी, अगर डिसेबल है तो यस या नो का ऑप्शन मिलेगा, उसको क्लिक कर सकते हैं, नहीं है तो नो वाले ऑप्शन पे जाकर अगर वो व्यक्ति मेंबर ऑफ माइनॉरिटी का है तो यस या नो। उसके बाद नीचे आएंगे ऑक्यूपेशन, उसका पद या सैलरीड है, बिजनेस है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या अनएम्प्लॉयड है, फार्मर है या अदर, उसकी डिटेल्स यहाँ पे मिलेगा। तो जो भी है उसको सेलेक्ट कर लें। अनएम्प्लॉयड है तो अनएम्प्लॉयड, या फार्मर है, किसान है तो फार्मर वाले ऑप्शन पे जाएं। और अदर का ऑप्शन है, बिजनेसमैन है या सैलरी पर्सन है या किसी कंपनी से सैलरी उसको मिलती है, उसको सेलेक्ट कर लें। उसके बाद आप जैसे ही यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं उसके नीचे आएगा फ़ोटो आईडी प्रूफ की डिटेल्स। तो फ़ोटो आईडी प्रूफ के लिए आप कुछ भी एक वैलिड डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, जैसे election card, Aadhaar card, passport, PAN card, driving licence, bank passbook. इतने में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स आपको देना होगा। तो आप बैंक पासबुक सेलेक्ट करते हैं तो बैंक पासबुक का अकाउंट नंबर फिलअप करना होगा। उसके बाद उसकी डिटेल्स अपलोड करनी होगी। नीचे में आएगा do you want to add more transaction property, yes या नो, पार्टी सॉरी दोस्तों, तो यस करेंगे तो आपको अदर व्यक्ति की डिटेल्स अपलोड करने के लिए बोला जाएगा, नो करते हैं तो आगे आपसे डिटेल्स नहीं पूछा जाएगा। यानी बैंक को अगर आप पार्टी बनाना चाहते हैं, बैंक का भी डिटेल्स फिलअप करना चाहते हैं तो आपको बैंक मैनेजर की डिटेल्स फिलअप करनी है, तो यहाँ पे यस करें, अदरवाइज़ नो कर दें। उसके नीचे आएंगे तो फ़ोटो आईडी प्रूफ अपलोड करने के लिए बोला जाएगा, तो जो डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करेंगे उसकी फ़ोटो आईडी प्रूफ आप अपलोड कर लें। तो जैसे ही आप फ़ोटो आईडी प्रूफ अपलोड कर लेते हैं उसके बाद नोटरी अपलोड करने नोटरी अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। नोटरी में आपको ये लिख के अपलोड करना है, यानी नोटरी इस एक इस टाइम पे करवा लेना है कि आप उस जो भी property लोन दे के रूप में ले रहे हैं बैंक से, उसमें किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, उस, उसको अपलोड कर लेना है नोटरी करवा के। नीचे में आएंगे एक बॉक्स मिलेगा टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में, तो आप इससे पहले इस सारी डिटेल्स को मिला लें, क्योंकि यही दोस्तों आपके इस टाइम पे प्रिंट होकर आएगा। इसको क्लिक कर दें, नेक्स्ट कर दें। जैसे ही नेक्स्ट करते हैं तो आपके सामने एक ऑप्शंस मिलेगा जो कि कुछ इस तरीके से मिलेगा। पूरे एमपी के मैप्स खुल जाएंगे, जिस भी ज़िले की property है उसको आप सेलेक्ट कर लें सबसे पहले। तो आपकी जो भी property है जिस भी डिस्ट्रिक्ट की है उन सभी का नाम आपको हर कोने पे आपको मिला जाएगा लिखा हुआ। तो आप उस डिस्ट्रिक्ट को पर्टिकुलरली सेलेक्ट कर लें। उसके बाद तहसील सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा किस तहसील के अंतर्गत आपकी property आती है, तो उस तहसील को इस तरीके से लिस्ट के हिसाब से सेलेक्ट कर लें जो भी आपकी तहसील पड़ती होगी। उसके नीचे आएंगे, शहरी क्षेत्र की property है, ग्रामीण क्षेत्र की, उसको सेलेक्ट कर लें। तो शहरी का है तो शहरी सेलेक्ट कर लें। उसके बाद म्यूनसिपल बॉडी यानी नगर पालिका है, नगर पंचायत, उसकी डिटेल सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, उसको इसी तरीके से सेलेक्ट कर ले। नगर निगम है तो किस वार्ड में है, ग्रामीण में है तो ग्राम पंचायत का नाम सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, तो आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लें। फिर उसके बाद विलेज, मोहल्ला, कॉलोनी, तो रोड पे है, रोड से हटकर है या फिर किधर है property, उसकी डिटेल्स यहाँ पे पूछा जाएगा। रोड पे है, रोड से हटकर, मेन रोड पे है, नेशनल हाईवे, उस सभी की डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा, उसको सेलेक्ट कर लें। उसके बाद property टाइप, उसको सेलेक्ट करें, प्लॉट है, बिल्डिंग है, एग्रीकल्चर लैंड है, तो आप इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लें। अगर प्लॉट है तो प्लॉट वाले सेलेक्ट करके आइकन पे उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही नेक्स्ट करते हैं तो आपसे पूछा जाएगा total area of plot square metre में, तो जितनी ज़मीन का आप मॉर्गेज करवा रहे हैं उसका स्क्वायर मीटर में डिटेल्स आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। तो जो भी आपकी प्लॉट होगी उसका स्क्वायर मीटर टोटल यहाँ पे फिलअप करें। उसके बाद रेसिडेंशियल प्लॉट है, कॉमर्शियल है, इंडस्ट्रियल है, या फिर एजुकेशनल पर्पज़ से है, या फिर किसी अन्य पर्पज़ की प्लॉट है, उस सभी से संबंधित डिटेल्स है। तो रेसिडेंशियल प्लॉट है तो एक नंबर में भी डिटेल्स फिलअप करें, कॉमर्शियल है तो दो नंबर में, रेसिडेंस इंडस्ट्रियल है तो तीन नंबर में, और एजुकेशनल पर्पज़ से है तो चार नंबर में, अदर पर्पज़ से है तो आप चार ही नंबर में फिलअप कर लें। और बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। अदर यूज़ के लिए तो छः नंबर पे आए। इन सभी डिटेल्स को इस तरीके से फिलअप करें। नीचे आएंगे तो यस या नो करने के लिए बोला जाएगा कि आप property को रेसिडेंशियल में लेकर कॉमर्शियल में तो यूज़ नहीं करते हैं, करते हैं तो यस करें, नहीं तो नो कर दें। उसके बाद नीचे में आएंगे, नेक्स्ट कर दें। उसके बाद property एड्रेस पूछा जाएगा, तो जो property जिस गांव की है उसका डिटेल्स आपको फिलअप कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो आपको इस तरीके से property की डिटेल्स लिखना है, किस गांव की है, क्या आर आई सर्किल पड़ता है, यानी राज रेवेन्यू इंस्पेक्टर जो भी होता है, राजस्व निरीक्षक, उसका डिटेल्स फिलअप कर लेना है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, इस तरीके से सब डिटेल्स पूछ फिलअप करके जो आप खसरे की डिटेल्स आप डीड में लिखेंगे उससे संबंधित डिटेल्स आपको यहाँ पे अपलोड भी करना होता है, खसरा एंड फोर बाउंड्री डिटेल्स। तो आपको खसरा नंबर लिख लेना है, और जो पहले आपने स्क्वायर मीटर में या एग्रीकल्चर में आपने खसरा एरिया लिखा है उसको यहाँ पे फिलअप करना है। लगा भू ऋण पुस्तिका नंबर आपसे पूछा जाएगा, तो जो ऋण पुस्तिका होगी, ऋण पुस्तिका की कॉपी होती है उसमें नंबर लिखा होता है, उस नंबर को यहाँ पे लिख देना है। फिर प्लॉट के चारों ओर चौहद्दी जिसको कहते हैं नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट में जिसका नाम होगा, जो आप चौहद्दी में लिखे हैं, जो डीड में आपने क्रिएट किया है, या फिर जो भी आपका पता होगा कि आपके ज़मीन के चारों ओर किस व्यक्ति का नाम, उसका नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट के हिसाब से आप लिख लें।
उसके बाद आप नीचे में आएंगे, ऐड का ऑप्शन मिलेगा, अगर एक से अधिक नंबर है तो ऐड करें, नहीं तो नीचे में आएंगे property इमेज सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। ज़मीन पे खड़े होकर तीन दिशा में फ़ोटो को आपको बनवा लेना है। उसके बाद फ़ोटो को अपलोड कर लेना है। फिर उसके बाद ज़मीन का नक्शा पूछा जाएगा तो नक्शा भी अपलोड कर लेना है। उसके बाद आपके जो नक्शा होगा उसको अपलोड करने के बाद एडिशनल डॉक अपलोड में आकर आप खसरा और भी डिटेल्स अपलोड कर सकते हैं। नीचे में आएंगे तो आपके सामने जो ऑप्शंस मिलेंगे उसमें एक बॉक्स मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, उस बॉक्स को क्लिक करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने property आईडी सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे आएँ, property आईडी को सेलेक्ट करें। उसके बाद आपको मॉर्गेजर सेल्फ वाले के नीचे रोल का ऑप्शन मिलेगा, उसमें हंड्रेड लिखें। उसके बाद नेक्स्ट कर दे। नीचे आएंगे तो एक बॉक्स मिलेगा, उसको क्लिक करके तो उसके बाद आपको जो अमाउंट पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा, कितना आपको फीस यानी स्टैम्प और रजिस्ट्रेशन फीस पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा, आपके स्क्रीन पे यहीं पे शो हो जाएगा। ये आपका पेमेंट करने के लिए अमाउंट है। वहाँ पे डीड आईडी पूछा जाएगा तो डीड आईडी के लिए ऊपर में स्क्रॉल करें, यहाँ पे जो टेम्परेरी एप्लीकेशन नंबर है, इस एप्लीकेशन नंबर को आपको सबसे पहले नोट कर लेना है, केवल एप्लीकेशन नंबर को। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाले ऑप्शन पे फिर से जाना है। उसके बाद यहाँ पे जैसे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाले ऑप्शन पे आते हैं, डीड ड्राफ्टिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, तो डीड ड्राफ्टिंग वाले ऑप्शन पे आएँ। उसके बाद आपके सामने क्रिएट डीड का ऑप्शन मिलेगा, क्रिएट डीड वाले ऑप्शन पे आएँ। वहाँ पे अब आपको एक ऑप्शंस मिलेगा जिसमें आपको स्टैम्प और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का मिलेगा, तो आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर फिलअप करके वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, डीड नेम पूछा जाएगा, तो equitable मॉर्गेज है, रजिस्टर्ड मॉर्गेज है या फिर हाइपोथिकेशन है, उसको फिलअप कर लेना है डीड नेम में। उसके जस्ट नीचे में आप स्क्रॉल करके आएँ और आपके सामने एक ब्लैंक पेज मिलेगा डीड कंटेंट के नाम से। उसके आगे नीचे में आएंगे तो सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो पहला पेज आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है। दूसरे पेज में आपको जो डीड आपने लिखा हुआ है वर्ड फाइल में, उस वर्ड फाइल को सेलेक्ट कर लेना है और वहाँ पे ले आकर पेस्ट कर देना है। तो इस तरीके से आपको पहले सेलेक्ट करना है, छोटे-छोटे पार्ट में आप उस डिटेल्स को सेलेक्ट करें सबसे पहले और वहाँ पे ले जाकर पेस्ट कर दें। तो दोस्तों यहाँ पे जितने ही अच्छे तरीके से आप उस फॉर्मेट को सेट करेंगे, वही उतने ही अच्छे तरीके से वही डिटेल्स आपके जो रजिस्ट्री आएगी उस पर मिलेगा। तो एक डिटेल्स नीचे नीचे मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का, सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आप आएँ और फिर से जो बचा हुआ है वर्ड का फॉर्मेट है उसको सेलेक्ट करके ले आकर वहाँ पे फिर से पेस्ट कर दें और उसके बाद जितना मैटर आपका होगा वो एक पर्टिकुलरली पीडीएफ फाइल में नोट होता जाएगा। तो आप इस तरीके से सेलेक्ट करके इस तरीके से सेट कर लें। उसके बाद नीचे आएंगे तो फिनिश का ऑप्शन मिलेगा, फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा, deed has been drafted successfully, deed ID is, जो नंबर्स होगा उस नंबर को आप पहले नोट कर लें। उसके बाद फिर से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाले ऑप्शन पे जाएं, रजिस्ट्रेशन इनिशिएट वाले ऑप्शन पे आए, डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद एप्लीकेशन आईडी जो आपने क्रिएट क्रिएट की है उसका ऑप्शंस मिल जाएगा, उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें जो आवेदन है आपका। नीचे में स्क्रॉल करें, यहाँ पे डीड आईडी जो पूछ रहा है उस डीड आईडी को लिख दें या फिर पेस्ट करें। उसके बाद वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप वैलिडेट करते हैं, व्यू डीड का नीचे में ऑप्शन मिलेगा, उसको क्लिक करें। पीडीएफ फाइल में आपके सामने डाउनलोड करने के लिए बोला जाएगा, डाउनलोड कर लें। उसको चेक कर लें कि आपका जो फॉर्मेट है सही है कि नहीं। पहला पेज आपका ब्लैंक आएगा और नीचे का जो पेजेस हैं उसमें आपको इस तरीके से मैटर आएगा। तो यही चीज़ आपके प्रिंट आउट होकर रजिस्टर्ड जो मॉर्गेज है वही यूज़ होगा। तो ये चीज़ आपका जैसा जितना अच्छा रहेगा उसी की तरीके से आपकी रजिस्ट्री प्रिंट होकर आएगी। तब आप बैक करके आएँ और नीचे में कंज्यूम करने के लिए बोला जाएगा, कंज्यूम कर दें। उसके बाद purpose of e stamp document, तो आपको किस इस प्रकार के लिए ई स्टैम्प की आवश्यकता है, तो आप यहाँ पे equitable mortgage, registered mortgage, hypothecation, जिस भी प्रकार के लिए आप इसका यूज़ करना चाहते हो उसको यहाँ पे फिलअप करके आपको नीचे में आना है और नीचे में डिटेल्स पूछा जाएगा, तो आप इसको यहाँ पे लिख लें कि किस लिए आप ई स्टैम्प लेना चाहते हैं। नीचे में स्क्रॉल करें और यहाँ पे पूछा जाएगा क्लिक करने के लिए ऑप्शंस, तो क्लिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। पे नाउ पे लेटर्स का ऑप्शन मिलेगा, पे नाउ वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो चेतावनी मिलेगी, वार्निंग मिलेगी, ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। इस तरीके का फिर से ऑप्शन मिलेगा, ओके फिर से क्लिक करें और आपके सामने ऑप्शंस मिल जाएगा पेमेंट करने के लिए। तो जिस भी तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं, तो जिस भी तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं, कहने का मतलब है कि अगर आपके पास लाइसेंस है mpigr का, तो आप इसका पेमेंट उसके वॉलेट से पेमेंट कर सकते हैं जो वॉलेट आपको वेबसाइट के द्वारा दिया जाता है। अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है तो आप एम पी ऑनलाइन, सॉरी दोस्तों, online net banking, credit card, debit card, UPI के थ्रू पेमेंट करना चाह पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आपके पास वो भी डिटेल्स नहीं है तो चालान के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। चालान जनरेट करें और रजिस्ट्रार यानी सब रजिस्ट्रार ऑफिस में जाकर आप वहाँ से चालान को वेरीफाई करवा के वहाँ पे मैनुअल कैश पेमेंट करके आप इसको रजिस्ट्री को आगे अप्रूव करवा सकते हैं।
तो दोस्तों जिनके पास लाइसेंस है वो पे नाउ वाले ऑप्शन पे अगर क्लिक करते हैं तो उनके लिए फिर से ओके का ऑप्शन मिलेगा। ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा, ऑनलाइन चालान, क्रेडिट लिमिट। क्रेडिट लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो वॉलेट है उसमें पेमेंट डालकर आप पहले से रखते हैं तो उसको आप पेमेंट कर लें। तो जैसे ही पेमेंट हो जाता है इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा, पेमेंट प्रोसेस is successfully. उसके बाद साइन आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। साइन आउट वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा। तो साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यूज़र नेम आपको फिलअप कर लेना है, जो भी आपकी यूज़र आईडी होगी। उसके बाद पासवर्ड को फिलअप करें, कैप्चा कोड को फिलअप करें, लैंग्वेज को सेलेक्ट करें। उसके बाद लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा तो आप लॉगिन कर लें। लॉगिन करने के लिए आप जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे और आप जब सक्सेसफुली इस पोर्टल में लॉगिन हो जाते हैं तो जो भी आपकी यूज़र आईडी है, पासवर्ड है, कैप्चा कोड है, लैंग्वेज है, सेलेक्ट करने के बाद तो आपके सामने स्क्रीन पे इस तरीके का ऑप्शंस मिलेगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पे आएँ, जो कि आपको नीचे से चौथा वाला ऑप्शन मिलेगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाले ऑप्शन पे आएगा, डैशबोर्ड वाला ऑप्शन मिलेगा। डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दे तो जो भी आपका आवेदन है उसकी डिटेल्स आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगी। अब आपको करना क्या है, उस एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है जो आपने अभी क्रिएट किया है। उसको जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो इंटरफेस होगा वो आवेदन का इस तरीके से होगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे में आएंगे तो इस तरीके का एक डाउनलोड करने के लिए ऑप्शंस मिलेगा। उस डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं इस तरीके से पूछा जाएगा, तो ओके कर दें। ओके करने के बाद आपके सामने एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड होकर आएगी, उसको डाउनलोड कर लें और यहाँ पे आपको डिटेल्स लिख लेना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको उस व्यक्ति का नाम लिख लेना है जो लोन ले रहा है। यहाँ पे आपको उसका नाम लिखना है और उसकी सिग्नेचर आपको यहाँ पे करवा लेना है। अगर आपने बैंक को भी पार्टी बनाया है तो यहाँ पे बैंक मैनेजर के नाम लिखना है और बैंक मैनेजर का सिग्नेचर और बैंक की सील आपको यहाँ पे लगवा लेना है। अगर एक से अधिक मॉर्टगेज में लोन ले रहा है व्यक्ति तो उसका नाम यहाँ पे एक नंबर डाल के लिखना है, उसके नीचे दो नंबर लिखना है और उन सभी की सिग्नेचर इधर करवा लेना है। फिर नीचे में इसको स्क्रॉल करेंगे तो आपको विटनेस चाहिए, दो गवाह की डिटेल्स, दो विटनेस, उनका नाम लिखना है, नाम दोनों का, आधार नंबर, उम्र और पता, ये सारी डिटेल्स आपको लिख लेना है। तो आपको इस तरीके की डिटेल्स नीचे में लिख लेना है, विटनेस, एड्रेस, सिग्नेचर और ID proof, type and number, ये डिटेल्स आप लिख लें। उसके बाद आपको अपलोड करने के लिए बोला जाएगा।
तो जैसे ही आप उसको प्रिंट आउट लेकर साइन करवा लेते हैं, उसके बाद आपको अपलोड कर लेना है ब्राउज़ वाले ऑप्शन पे जाकर सेलेक्ट करके। तो जैसे ही ब्राउज़ वाले ऑप्शन में सेलेक्ट कर लेते हैं, अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आपका ये डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाता है तो आप इसको नीचे में स्क्रॉल करें और यहाँ पे मर्ज का ऑप्शन मिलेगा, मर्ज पीडीएफ वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। उसके बाद आप या तो पेज को डाउनलोड कर लें। जैसे ही आप डाउनलोड करते हैं तो आपके सामने इस तरीके का पेज मिलेगा। अब आपको यहाँ पे इस तरीके से सिग्नेचर्स करवा लेना है और यहाँ पे गवाह की डिटेल्स आपको ऐड कर लेना है। तो आप देख लें इस तरीके से आपको साइन और सिग्नेचर और गवाहों के नाम और नंबर, आधार नंबर आपको लिख लेना है। उसके बाद आपको नीचे में मर्ज पीडीएफ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और नीचे में आएंगे तो नेक्स्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जाएं और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद जो भी आपकी रजिस्ट्रेशन फीस होगी उसको पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और ऑनलाइन आप पेमेंट कर लें। तो जैसे ही आपका पेमेंट हो जाता है तो फिर से आपको साइन आउट वाले ऑप्शन पे आ जाना है, फिर साइन इन कर लेना है। जैसे ही आप साइन आउट करते हैं उसके बाद साइन इन कर लेते हैं। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाले ऑप्शन पे आके डैशबोर्ड पे आ जाना है। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे फिर से क्लिक करना है और आपसे आगे पूछा जाएगा कि आप जो है इस डॉक्यूमेंट को पोस्ट ऑफिस के थ्रू पाना चाहते हैं कि नहीं। यहाँ पे यस या फिर नो का ऑप्शन मिलेगा, यस या नो। तो आपको नो कर देना है, क्योंकि अगर आप यस कर देते हैं तो आपकी जो कॉपी होगी रजिस्टर्ड बाय पोस्ट आपके घर पे आएगी, तो ये पता नहीं कब आएगी। आप नो कर देते हैं तो सब रजिस्ट्रार ऑफिस में जाकर आप इंस्टेंट कॉपी को प्राप्त कर सकते हैं। तो नो करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन नंबर को नोट कर लेना है और यहाँ पे स्लॉट बुकिंग वाले ऑप्शन पे आना है। तो जैसे ही आप स्लॉट बुकिंग वाले ऑप्शन पे आते हैं और वहाँ पे नंबर को लिखते हैं तो इस तरीके से नंबर को लिखने उसके बाद आपको आपके उस डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा जिस डिस्ट्रिक्ट को आपने पहले सेलेक्ट किया है। उसके बाद उस तहसील को, उसके बाद उस तहसील में जित जो सब रजिस्ट्रार ऑफिस होगा उसको सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। उस डेट को सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा जिस डेट को आप रजिस्ट्री कराना चाहते हैं। यानी जिस डेट को आप सेलेक्ट करेंगे उसके बाद उस अवेलेबल स्लॉट वाले ऑप्शन पे जाते हैं तो आप जितने भी स्लॉट्स हैं उस डेट को उसकी लिस्ट मिल जाएगी। इस तरीके के स्लॉट को सेलेक्ट करें, उसके बाद नीचे में आए और सबमिट कर दें, तो आपका जो भी डॉक्यूमेंट है उसकी डेट मिल जाएगी। तो दोस्तों जो भी डेट लेंगे, जो भी टाइम लेंगे, उस डेट को उस टाइम पर जाकर सब रजिस्ट्रार ऑफिस में आप डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करा के सब रजिस्ट्रार ऑफिस से रजिस्ट्री करवा लें और उसके बाद आप रजिस्ट्री को प्राप्त कर सकते हैं। यानी equitable मॉर्टगेज या फिर रजिस्टर्ड मॉर्टगेज, किसी भी प्रकार का मॉर्टगेज है आप इस तरीके से करवा सकते हैं।
तो दोस्तों आप इस तरीके से ऑनलाइन आवेदन करें। आवेदन करने के बाद जो डेट आप लेते हैं यानी जो स्लॉट बुक करते हैं जिस टाइम को, उस टाइम पे डॉक्यूमेंट के साथ आप सब रजिस्ट्रार ऑफिस में जाकर वहां से इसका वेरिफिकेशन करवाएं और रजिस्टर्ड तौर पे आप उसका मॉर्गेज करवा लें, यानी वहां से फ़ोटो वेरिफिकेशन और अन्य जो भी वेरिफिकेशन होते हैं उसको करवाने के बाद आपको वहां से प्रिंट आउट दे दिया जाएगा। तो वही आपकी रजिस्टर्ड मॉर्गेज कहलाएगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।